आज जसी पार्ट नंबर एक बलेहारी कुद्रत पढ़ांगे जो की कविता है इस दे लेखक हन मनमोहन सिंग दाउं मनमोहन सिंग दाउं पंजाबी बाल साहे दे बड़े ही मशूर लेखक होई हन 1989 देविच सुरोमणी पंजाबी बाल साहे दे लेखक पुर्षकार देना सनमानित किता गया 2012 देविच साहे अकेडमी दे बलों बाल साहे दे लेखक पुर्षकार दिता गया बलहारी कुद्रित कविता दे विच उन्ना ने परमातवां दे द्वारा रची गे स्रिष्टी दे वारे सानु दस्या है किस तरह उन्ना ने सारी स्रिष्टी दी रचना कीती जिस तरह सी कविता दे पहले पाग दे विच पढ़दे हां पूरव है जा पच्छम है उत्तर है जा दखण है पाव तर्ती दा कोई भी हिस्सा है किसे भी दिशा दा जा ओ पूरव दा है पच्छम दा है उत्तर दा है जा दखण दा है सारियां दिशामा उस परमात्मा ने ही बनाई नहीं है सगल तर्तता एको है पाव सारी ही तर्ती एको ही है एको ही परमात्मा ने बनाई है एको ही नूर पसारा है एको ही नूर पसारा है तो पाव एको नूर एको ही परमात्मा इकोई प्रमात्मा तो सारी तर्थी पैदा हुई है पाव तर्थी जो बनी हुई है वो इकोई प्रमात्मा ने पैदा कीती है इसनों बनौन बाले कोई अलग-लग व्यक्ति नहीं है जा अलग-लग प्रमात्मा नहीं है इकोई प्रमात्मा ने सारी स्रिष्टी दी रचना कीती इस दे दूज्जे पैरे दे विच्चे सी पढ़ांगे इको ही सूरज शक्ती दा इको ही सूरज चानन दा पाव जो इस तर्थी दे उपर सूरज है वो इको ही है जो के सारी तर्थी नू चानन दे नाल पर दिन दा है पाव जो हिस्सा तर्थी दा सूरज दे सामने हुंदा है उस्ते चान्दन चा जान्दा है ते जो हिस्सा तारती दा सूरज तो दूर हुंदा है उस्ते है नेरा हो जान्दा है एह किहो जहा वरतारा है पाव जो परमात्मान एक खेडर चाहिए है किहो जी है जो लगदा वड़ा प्यारा है उर्दी रची हुई खेड एसानों बड़ी ही प्यारी लगदी है किते चड़दा है किते छुपदा है पाव सूरज किते चड़ जानदा है किते छिप जानदा है सूरज चड़ा है उतसस चाहा जाद़ा है चुल कोई जो हिस्सा काम कोई राखनें す'. कि ते ठंड है कि ते मगदा है इसे तरह ही तरती दो ते के रुता बनाई यागी हैं सर्दी दी रुत गर्मी दी रुत सौन महीने दी रुत पत्चड दी रुत बसंत दी रुत ते कई जगा ते ता बहुत ज़्यादा ठंड हुंदी है ते किते बहुत ज़्यादा गर्मी है किते रात ठेरन नो आउंदी है किते दिन करदा उजी आ रहा है पाब जिस जगा ते ता सूरज तार्तीदे हिस्से ते रोशनी पौंदा है उथे तां चैन्दन हो जान्दा है दिन चड़ जान्दा है पाप जो हिस्सा तार्तीदा सूरज तो दूर हुन्दा है उथे हनेरी रात च्छा जान्दी है कितने रकड रेत भिछवानधा है खेता ला खूब ने जा रहा है तर्ती दे कई हिसे एहज्यहन जिते चारे पासे हरेत हीरेत भिखाई दिन्दा है कखा रेता जिसतरा राज complement अरिया है दूर दूर तक कितने हर्याली दिखाई नीदिन्दी चारे पास से रेता ही रेता विच्या होया है इस तर्थी ते कई इलाके एह जिवी हन जिते चारे पास से हर्याली ही र्याली है फसलां चूम रही है हन खेता दा निजारा वड़ा ही मन मोहोक है तेहे निजारे देलनू बड़े ही प्यारे लग दे हन किते पर्बत अंबर चुम्देने इसता अर्थी दे केही से जहे हन जिते बहुत उच्चे उच्चे पहाड हन पर्बत हन जो अस्मान देना लगलना कर दे हन किते जीव सागरी कुम्देने जो नदिया नाले समुंदर बने होए हन उन्ना विच लखा करोडां दी गिंती देनाल जीव जानतू रहन दे हन कि ते पंची चीची कर देने ते अस्मान दे विच पंची उड़ दे हन उड़ारियां पर दे हन ते अस्मान नो अपनियां डारां देनाल परी रख दे हन कि ते उड़ोड अंबर पर देने पंचीयां दे डारां अस्मान दे विच यदो उड़ दे हन ते चींचीं हो करदे हैं ते बड़े ही प्यारे लगदे हैं किते दर्या कलकल वगदे हैं कलकल वगना पाफ दर्या दो जो पानी हो दे बगन दी अवाज बड़े ही मिठी ते मदुर लगदी है किते चर्ने गौंदे लगदे ने ते किते चर्ने दा पानी जो पहाडा तो पाणी हेठा डिखदा है जो कुदर्ती चर्णे बने होए हन वो बड़े ही मनमोहग लगदे हन ते दुनिया पर दे लोके ना चर्ण यानों देखन देली को मन देली उस जगाते जान दे हन किते निर्मल चीला प्यारिया हन चीला दा साफ पाणी निर्मल साफ शुद उनना साफ सुथरियां चीला दे विच के तरह दे पंची तारियां लओं दे हन ते लोके ना चीला दा नजारा मानन देली जान दे हन किते फुला सजियां के अरिया हन जिस तरह इस तस्वीर देविच इसी देख रहे हैं चारे पासे हर्याली है का लगा हुआ है हर्याली चारे पासे छाई हुई है पेड़ पूदे हन चूले लगे हुई हन बैठं दे लिएक बैंच लगा है अजिहा पारक दा एक दृष्ष बड़ा ही प्यारा लगदा है ते चारे पास से जो फुल हन खिड़े हौई हन किते पौणा साज बजाओं दियाने पौणा पाव हवावा जो दो हवावावा चल दियाने इस तरह लगदा है जिस तरह कि यो हो साज बजा रही हैं होनो बड़ा ही मिठा मदर अवाज देविच कादर दा नगमा गाउंदियान कादर पाव कुदर दा परमातमा दा कोई गीत गारी है होन नगमा वी जो दो हवा चल दी है इस तरह लग दी है जिस तरह हो परमातमा दा कोई गीत गारी है है किते हरा हरा का हस्दा है किते ता बहुत ही हर्याली है जिस तरह सी पहले पहरे विच पढ़े है सी किते कड़ रेत बिच्छदा है वी कई जगाते ता रेता ही रेता बिच्छदा है ते कई जगाते हर्याली है खोब खेता अंदे विचे लेल हो दिया हसलां दिखाई दियान इस तरह ही जो हरयाली है हरा हरा का अग इतने लगा होया है ओ सानु बड़ा ही प्यारा लगदा है यह मृत्ब अधि cape han quarter दिख इतने है जिमें सवर्गत अर्धी देती हीतुरा अधि well तेहो नजारा बड़ा ही प्यारा लगदा है एह लीला बड़ी प्यारी है लीला पाव परमात्मा ने जो खेड रची होई है एह बड़ी ही प्यारी है इसनों कोई होर नहीं रच सकता सिर्फ परमात्मा दी ही यह देन है किन्नी सुंदर न्यारी न्यारी है एह जो ली स्रिष् इधी रचना केती है सर्ब्करता रिपावै सारी जो स्रिष्टी है एककोई परमातमा ने पेदा केती है इस उनुण बुनन बूआण बाला कोई होझे शुकंजित्व बलेहारी वारे वारे जन्द हाँ जिसने एन्नी सोनी स्रिष्टी दी रचना कीती है मैंनों उमीद है कि प्यारे वद्यार्थियो तो हन्नों है कविता चंकी तरह समझ लगई होवेगी इस कविता देच मनमोहन सिंग दाउने प्रमात्मा देद्वारा रची होई स्रिष्टी देवारे चर्चा कीती है विक इस तरह उसने नदियान, नाले, पेड, पौदे, पहाड, पंची, जीब, जन्तु, सूरज, का, ते, खोर बहुत सारें चीज़ां जो उसने रचना कीती है, इंसान देली, जीब, जन्तुआं देली, सारें देली, एक समान, सब नो इस स्रिष्टी परदान कीती है ते, सन नो इस स्रिष्टी नो संभाल के इस कुदरत दी संभाल करनी चाहिंदी है जो प्रमात्मा ने इस रिष्टी दी रचना कीती है सन उस दे नेमा दे विच रहके ही इस रिष्टी नो संबाल के रखना चाहिएदा है